Good afternoon, आज आपकी मुलाकात करवा रहे हैं नवीन यादो से, नवीन यादो CGL 2018 में अभी तक 3rd टॉपर बने हुए हैं, इनके मार्क्स 600 में 608.6 हैं, तो मैं Unacademy के मन से आप सभी का स्वागत करता हूँ, और मैं विशेश रूप से इन बच्चों की तरप से भी नवीन का स्वागत करता हूँ, और नवीन से मैं चाहता हूँ कि नवीन अपने आपको इंट्रियूज करें इक बार, उसके बाद हम फिर कोशन सेरीज आपके साथ शुरू करेंगे, नवीन. सबसे पहले थेंक यू, तो मैं नवीन यादव, यह मेरा फर्स्ट अटेंप्ट था, वही दिरे दिरे सब पता चल जाएगा, लेकिन स्टार्टिंग में नर्वसनेश थी, दिरे दिरे सब फ्लुएंसी में आ गया था, और भगवान की दया से, सर की दया से, सबकी दुआउ कर पारें, हम लोग कंफिडेंस नहीं बड़ा पर, कोई नहीं, एक बिल्कुल असा कोशन सुरू करते हैं, और मैं चाहता हूँ, हर बचे इसका जबाब जानना चाहिएगा, और पहला और बेसिक सा कोशन की, सफलता कबाद कैसा महसूस कर रहें, मुल्ब कुछ मजा आ रहा ह क्या अंतर है, आप मुल्ब क्या अपने परसनल लाइप में क्या ऐस अफील कर रहे हैं, जो हमारे साथ आप सेयर करना चाहेंगे, सबसे रिजल्ट के बारे में इनसान की सोच होती है न, खुद के बारे में, बस वो थोड़ी बढ़ जाती है, फैमिली आपको देख रही है, वो थोड़ा नजरिया बदल जाता है, मतलब में यह यह कि आप खुद की नजर में उठ जाते हो, और इससे बड़ी कोई बात नहीं हो सकती, बस वो जवाब दे रहो या, आप, आप, शेयर करें कि आपने मतलब एक साल कितने मुश्किलों से, मतलब वो क्या था, उससे पहल करते हैं, कब रिसाइट किया कि आपने ऑफिसर बनना है, सीजेल कॉलिबाइक करना है, और सीजेल के तुरू देश की सेवा करनी, मैं चाहूंगा इसको आराम सेंसर करेंगा, जैसे सबसे पहले मेरी एससी की जरनी स्टार्ट हुई, जून 2017 के आसपास, जैसे जब एक इनसा जैसे मैं कोलेज में था हिंदू कोलेज से हुए, दिल इनुवेस्टी, तो कुछ नहीं दिख रहा था, तो दोस्ते में बोल दिया, एससी कर ले, सबकी साथ मैक्सिमम की साथ ही होता है, तो फिर मैं कोचिंग वहरा गया, तो मैक्सिमम मुझे ऐसे लोग मिले जो, मैं लोग सेकिंड या थर्ड एटेंप दे रहे थे, थोड़ा उन्होंने नेगटिविटी भर दी, तो अससी नब्बै मैंने मोक दिया मेरे 82 के आस्वास मार्क साहे थे, उन्होंने कट ओफ दिखाई, मैं डर गया, तो फिर मैंने छोड़ दी ते यारी, मैं कोचिंग भी नहीं गया से, फिर ताइम बीता, सब कुछ तूट चुगा था, मतलब कि जैसे ग्रेजिएशन में पास आउट वा तो मेरे को लगा था बस तो खतम है, तो कुछ नहीं कर सकता, तो जैसे फिर ऐसे हुआ कि दोस्तों से पता चला सर के बारे में, गुरुकुल से पढ़ा हूँ मैं स्ट तो फिर मैं 2018, 18 मही को मेरा एक्जाम खतम था, 19 मही को मैं गुरुकुल में था, तो 19 मही को सर ने बताया जैसे कि ऐसे ऐसे पढ़ना है, कि इतने घंटे तुम अभी नहीं कर पाओगे, धिरे-धिरे कर जाओगे, तो मैंने सच बतारों कभी नहीं सोचा था कि मैं 12 घंटे प दिमाग कहीं भाग रहा है, सामने बुक रखी है, फिर धिरे-धिरे करके दिमाग सेट होता आ गया, और मतलब फिर तो, क्या बताऊ, लाश्ट तक तो ऐसा होगे, तो मेरे लिए खेल था, मैं मेरी और सबसे अची चीजी यह रहेगी, मैं स्टार्टिंग से लेके, मैंने पहले कभी, जैसे सब बोलते थी कि इतना अच्छे से प्रिपेर कर रहा है, इतने मोग टेश में अच्छे माख साने लगेते, पहले तो बुरे अल्था, दिरे दिरे करके सब इंप्रूओने लग जाता है, तो फिर ऐसे सब नहीं होसला बढ़ा जिया तो कुछ मेरे स हर चीज का सारी ही है पूरा, कि भाई लगे रहा हूँ बस, और सर इसके बाद जैसे टीर वन दिया, तो टीर वन के बाद नॉर्मलेशन वहा, मेरा अच्छा स्कूरा गया था, फिर टीर वन में मेरा 214.87 था, फिर क्या हुआ कि पर अवाह में चड़े का भाई में है, वही बाद सोची नहीं थी तरह नंबर होगी, नॉर्मलेशन चड़ा दिया, तो फिर कुछ 20 दिन के आसपास बैलेंस बिगड़ा मेरा, फिर जैसे सर वे और सर थे, तो उन्होंने थोड़ा सपोर्ट किया कि भाई ऐसे काम नीच चलेगा, बहुत बच्चे हैं जो चड़े हैं औ लो पे ली और फिर दिरे दिरे अब मेरा 608.6, टीर वन में मेरा 214.87, मैट्स में 44 मैंने 22 अटम्ट किये थे, सब ठीक थे, इंग्लिस में मेरा 45 था, जी एस में मेरा 41 था, और रिजनिंग में 45 था, और मैट्स में 202 पॉइंट कुछ आ रहा है पता नहीं है, और मेंस में, इंग्लिस में 191 कुछ है, माक्स सुनके कुछ गुश आ रहा है, नहीं आ रहा है, डर लग रहा है, नहीं डर नहीं है, यही पॉइंट जो इन्हों ने कहा, कि आपके पास डराने माले लोगों की संख्या जादे होती है, जैसे इन्हों ने बुला बेकि माहौल बना दिया ग और इन्हों ने अच्छे से बता भी दी, हम सभी इस चीज़ को फेस करते हैं, रिगुलर्टी नहीं बन पाती है कई बार, है ना, तो इसने बोला नहीं मैं बताता हूं, दिवाली भी नहीं इन्ज्वाइ किया इन्हों ने, है ना, दसारा भी नहीं इन्ज्वाइ किया है, जो ये कूट-कूट के भागते हो ना, कि घर जाना है, घर पीए है, पंद्रह दिनों गया, मन नहीं लग रहा है पढ़ने में, तो मनलब आप सायद है, मैं नहीं बोलूँगा, मैं बोलूँगा तो आप बुरा मानेंगे, तुम ही बोलो, तो बोलना चाहरे थे, येस, जैस बस वो कुछ नहीं फिर दो बार थपकी मार के कोई ना भाई, और भाई टायल टू दे लो घरी रहना है, एक बड़ टायल टू में खीच दो अच्छे से, पियर थ्री अपने आप कर लोगे, अब टायल टू खीच गया दो, बस इस से जादा तो क्या हो से तो, तुमारे देखा वो, और जो मैं बाकी को देखता हूँ, तो मेरे क्या सिकायत रहती है, तो यू ही हम बात कर रहे थे, कि हम इस पर भी बात करेंगा, खेर, एक और अच्छा सा कोर्शन, इससे भी बच्चे अपने आपको जोड पाएंगे, तो क्या आपको भी कभी निरासा हुई, मेरे से नहीं हो पाएगा, मैं म्मलब पता नहीं कैसे कर रहा हूं, सभी लोग मेरे दोस्ते इतने आगे निकल गए, तो कैसा रहो मार आपका निरासा वाला दौर आए कया और आया, तो आपने उसको कैसे अपने आपको बाः गया उससे? तो निराशा तो हर किसी को होती है और हर हफ्ते होती है और हर अहते में एक दिन हसाता है कि जिजिन तो बिल्कुल लग जाता है भई भुख फार दे उच भक लाग से declining तो बस कुछ नी तब कैसे राम का नाम लेके माबाप का नाम लेके बस लगे रहना बस और वही टाइम है जब आपका दिमाग सैट होने लग जाएगे भाई इतना तो पढ़ना ही पढ़ना है और यह आवा बना रखिए जो 6-8 गंटे लग रहे हैं ना भाई समझ पा रहे हैं कि वही वो टाइम है जब आपको अपने आपको कंट्रोल करकर रखना है कुछ लोग प्रस्टेट होके पढ़ाई छोड़के कुछ खाने पीने का इस्तेमाल कर रहे होंगे और कुछ लोग अपने बुकों के साथ ही लगे होंगे और लगे रहेंगे उस देख लिजी क्या हो अब कर दोशे कि क्या मनलब फाइनेंसली वीक होते तो आप कम पढ़ते यह जादे पढ़ते या कुछ मनलब आपका फाइनसली स्टेटस ठीक था तो उससा आपको क्या बेनेपीट हो है जो बाकी बच्चों को जिसकी मनलब चुनावती का सामना करना पड़ता है उसको आप और मजबूत होता और इतना मैं कह सकता हूं कि जब भी मैं SSC के बारे में सोचता था भाइ CGL करना है तो यहां से लेकि यहां तक एक वाइबरेशन जाती जी कि भाइ करना ही करना है तो बस ध्यान वहीं लगे रहो गस चले, about to the point जब आप दे दे रहे हैं कोशन खतम हो जा रहे हैं बागे चले हैं तायर वन की आपकी स्टेटजी क्या रहे हैं, आपने महलब क्या स्पेसल किया है, जो से बाकी बचों से आप इतना आगे इतना अच्छा नमबर ले के आप है आपने GS में 41 marks ले लिए जो कि बहुत मुश्किल है तब है हमारे बचों के लिए मैथ में तो चले ले के आजाते हैं हाँ मैथ में आपका अच्छा point रहा कि आपने 22 की है 22 के 22 राइट थे इंग्रिस में आपने 45 बता दिए सबसे पहले जो सबसे जादा डिस्कस किया जाता है GS तो GS में मेरा ऐसे था कि मोक टेश देता था तो 10, 12, 15 तो धिरे-धिरे GS का यह होता है कि पढ़ भी रहो लेकिन marks फिर भी नहाते । चच बात है लेकिन मैं यह बोल रहो ऑं कि जितने बार हो सगने। अब मेरे क्या खा शेत है मेरी खाल्सित में रतू हूं बहुत रतू हूं है मैं समझ रिसकता है, लोग बोलते, लुसें परड़ो, लुसें परड़ो, बड़ो बढ़ो, बढ़ी कुछ समझ निया है मैं रतु हम एक बढ़ी, परली नियो पड़ा कुछ, नम्मर रा न ही रहे, तो फिर जैसे एक selected रहे बताया, कि बढ़ी मन और पांडी की 30 रुर वाली पतली जी तो मैंने प्रिवेश एर उठाई हिस्ट्री पड़ा हूँ मैं हिस्ट्री के साथ साथ पहले मैंने उसको अच्छी से रटा मैं अच्छी से रटा हूँ मैं अच्छी से रटा हिस्ट्री को पॉलिटी को अभी हिस्ट्री मैंने उठाई और हिस्ट्री में से एक क्यू कुछ पढ़ा तो बायो अब कुछ यह हो गय था है मेरे टेस्ट में आखिरों में बायो हर बार गलत हो रही थी और बायो का उसके अंदर लल्लू सा टोपिक था कुछ मज़ेदार नहीं आए मज़े नहीं आया उसको रटने में मनुर पंडे में तो फिर मैंने लुसेंट का फ फिर दिरे करके सारा कवर किया और फिर उसके बाद जब वो सब हो गया तो प्रिवेस एर मेरे लिए आसान बन गया था क्योंकि जब मैंने प्रिवेस एर ही पढ़ रहा हूं एट लिस्ट मैं रट तो मैं प्रिवेस एर ही रहा था तो फिजिक्स केमेस्ट्री थोड़ी ठीक तो मतलब मेरे मोग टेस्ट मेरे 44 भी आये हैं GS में लेगिन एवरेश स्कूर मेरे 35 के आसपास आ गया था अब आप सोचते को 10 12 से 35 तो ये सारा वो बस मैं उसाइद मैंने चार महीने GS पड़ी थी क्योंकि एक साल तक तो कोई डेटी नहीं आये मैं एक साल तक हमारा पेपर नहीं हुआ तो फैब के आसपास तक मैं बिल्गुल मैथ इंगलिस पीक पर पोच गया था तो उसके बाद सर ने बोला कि कोजिस करकी तो जितना हो सके GS को खीच दे अब मेरी ताकत रटने ही थी मैंने पूरा रट लिया और अब मैच की बात करते हैं तो मैच सबसे पहले मैं स्टार्टिंग में आया तो अब हम लोग कोचिंग क्यों लेते क्यों हमें पता नहीं होता है कि क्या आना है पेपर में सबसे बड़ टो यह हुआ की सबसे पहले उन्हों नहीं पता दिया रागी शथिए क्लास नौ्स अथे ते अब भी आते हैं तो मैंने वो सर बोले कम से इतना हो सके कि तू पांच सबसे पहले चाहिए उनको कर और मैं सजज बता हो मैंने प्री से पहले साहँ भारत वो किये है और कई बार यह राखेशादो क्लास्ट मुझे रिली अब किरेंड में जहा जहा मुझे कमी लग रही थी सर ने मेरे को मदर्स वाले अब मैं बोल रहा हूं कि सिर्फ एक बुक पढ़ना है क्योंकि एक बुक का क्यूशन नंबर टू दूसरी बुक का 27 बिलेगा तो कोई फाइदा नहीं आप दस बुक पढ़ रहे हो एक ही बुक को पढ़ लो तो फिर उसके बाद मदर्स की तर्साथ है अब मैंने उनको सोल किया तो बाद मदा जल भाई दो किरन है बराबर बात होगे बस यह होगे कि एक बार और कर ली तो फिर उसके बाद मैंने फिर से बार की शाय जब रहिए क्लास नोट मैं सुछा लेता हूं तो उसके साथ साथ हमारे यह रहता है घ्लीक मेरा 10 दिन गया तोटल और साथ कोई ऐसा दिन नहीं हुआ को जिस दिन मैंने बुक देखी ना हूँ जिस दिन मैं पढ़ा ही ना हूँ और तो मैट्स का जितना हो सकी मेरा मैट्स का यही तर रेपिटिशन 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 आज़न मोग टेस्ट मोग टेस्ट or मेंस से पहले जैसे जैन के आसपहसे ऐसा हो गया था कि मैफिक हो ग conservation तो सर ने बुकलेट देदी कि तु ओन्लाइन तो मत दे चाहे लेकिन benefit तो ऐसी हुता थाम रात को कुच बच्चे शौजाती तो मरको टो मैं इनाण लग जाती थो तो फिर मैं यही चिज़ सोचे कि क अट जाएगा तो दूसे आगे सैगे तो जाएगा जिए जए जब वह सारे 11 आपज दो भी 11 आपज भाज तो फिर मैं यह गाए कि सारे 11 आपज चूक पर दुम मैं 11 आपज मोग तर्टार्ट कर लूआ तो और सच बदारों सपीड अची हो गई थी उस टाइम पे 2015 वाला इस टाइम के कंपैरिजन में से 2017 कंपैरिजन में असान था तो वे पेपर और कुछ में प्रिवेश एर कर चुका था तो लगब क्युशन आते हैं तो वे डेड़ गंटे सवा गंटे पौने दो गंटे का में टाइम लग गया उनको अनलीजिस करके फिर सोता था मैं और फिर यह था कि सच बदारों मैक्सिम टाइम तो ऐसा होता था कि मैं बच्चों से लेट सोता था और बच्चों से पहले उठता था और वो यह नहीं है अब मैं घदे-गोड़क तरह सोता हूं अब तो लेकिन सबसे लेट सो रहा हूं सबसे पहले उठ रहा हूं उनको जगा रहा हूं और अब आप अलारम बजा लो गंटा फरक नहीं पड़े है अब रिजनिंग के पर आते हैं मैस का सबको क्लियर है मैस में बस यह है आपको रिपीट करना है जितना हो सकी चाहिए कोई बुक कर लो हा स 그건 बसी कर कर लो यह चाहिए बस सब्सक्राइब करने टाने की आपको पर लिए बस स क्योंता बजहीं पर आपको बसे मशे कूच हो गेशब लोग तो उनका पता नहीं आरा को उसके बाद रिजनिंग की बात करते हैं इसनिंग का सब्सक्लार के प्लीकित तो कुछ कलेंडर वगेरा ये यूनिट उती है ये थोड़ा नोट से पढ़ लिया था English English का सबसे पहले जैसे English में सबसे पहले गुरुकुल में आया कदे ऐनों ससर करने में सबसे नहीं हैं, तो में ढूंसे लिए का मैं सबसे हम तो सबसे बड़े इज वर इस में चीट तो पह्ते तो या रा रे एद नियो पारे हंँ जित्गा इए अब वह क्या है कि एक Perché ऐख श. depressed kater अवाल ररा बूकलेट या उन की दो बुकलेट अच्छाट में एक прост आ अप तो सचाथ बूकलेट यागी होगी तो परले सबसे पहले दो वो रटी फिर नित्तु सिंह रटी फिर मैं फिर बोलो मैंने रटी आपने निया था फिर इसके बाद मैंने एक वो दो जर सबसे तरह में अच्छे माक्से उनके तो उन्होंने बताया तो मैंने SP-Bakshi book होती है SP-Bakshi तो पढ़े तीसरा पाट नहीं पढ़ा बागी पहले जो दो वोकाप के पार्ट यह अच्छे से पढ़े अब यह कि मेन वोकाप तो बोजदर टाइम मंगी वोकाप ने भोजदर टाइम मंगा था मेरा लग भूलाग ज़गा कुल रगा था ज़ भी मैंने कई बच्चे देखे जो एक इनुट को पंदरा मिनिट में पढ़ जाते हैं अब फिर मैं रटू तो था समझ में तो आता नहीं है तो मैंने कोशिस की कि कुछ भी हो सके मैं रटू उसको तो मैंने जितना हो सकी मेरे को लग बग देढ़ गंटे का असपास लगता था यह तो नहीं के बाद मैंने एस्पी बख्षी कि पूरा नहीं पड़ा सिर्फ जो एक्सरसाइज में 15-25 पचीस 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 पन्दरा मैं बूल रहा हूं तो वो थे बस वो पड़े ता कि उनसे मुझे यह पता जल जाए कि हा मुझे कुछ आ रहा है फिर भी पड़ी फिर तो उनसे उनको पढ़ी आइडिया लगा था कि एरर ऐसे चाठते हैं फिर मेंस के टाइम पे मैंने मिरर्व कॉमन अरर दो या तीन बार पड़ी तो फिर उससे और अच्छा और उसके साथ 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 प्री के टाइम ही मैंने मिरर की जो एक्याओन किस्टन होते है क्याओन किस्टन साथ साथ कर लिये था मैंने परी के टाइम था आरे पास तो एंगल्यास का ऐसे गया और मेरी सबसे बड़ी मैं गल्ती पे फोकस जरूर गरूँगा क्योंकि मेरी जहां पर गल्ती कम उससे मार्स न की आयए तो इंगल्स में सबसे बड़ मैने निउजपर मैंने जनवरी फरवरी आशोष पड़ा था बाद में छोड़ दिया मैं तो उसके बाद तो फिर उसके बाद निउस्पेपर निए पड़ा तो मेरा उस में कम मार्स आए थोड़ा बाकी आपको फिर यही काऊँगा कि आपको अपनी ताकत पर लड़ना है चलो अर्याणवी जग्या अंधर का है न और इन्होंने इंग्लिस में 191 मार्क्स को कम बता रहे हैं और इन्होंने बताया कि अपनी कमी क्या थी उसको कमी क्या बताएं एक चीज जो मैं चाह रहा हूं यह बोलें और आप लोग को जाना जो रही है खासकर ऑनलाइन बच्चे देख रहे हैं आप लोग जूड़े हुए उनसे वो इनर्जी कहां साती थी कि रात को मतलब सब कोई सो जा रहे हैं फिर आप जगे हुए हैं सभी लोग सो रहे हैं फि दूरी थी किसी का वादा था मनलब क्या कैसे मनलब कहां से इतना लंबा टाइम एक साल में 365 दिन में दस दिन भी ब्रेक न ले पाना है ना हमको बहुत सारे लोग मिल जाएंगे जो कहेंगे नहरे कुछ नहीं नॉर्माल हो जाता है टॉप करने बद कोई भी कह सकता है मैं अ पर हैं लेकिन जीनियस नहीं मेहंती हैं यह तो मैं भी देख रहा हूँ और आप भी साथ बातों से समझ भाएंगे कोई वर्ड भी इन्हों ने आपको दिया आप चाहें तो लाइप में यूज कर सकते हैं जै फ्रस्टेट हो तो है ना वो आप कहां यूज करेंगे वो आप वो SSC था और अब मैं सर भूल रहा हूँ आप लिए मैं पूछ रहा हूँ आप चाहें ठीक ओके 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 चले मेरा कोशन ही है कि अपने अपने जजबे को मतलब इतने लंबे समय तक कैसे मेंटें कर ले जैसे आपने साथ उसका जवाब दे दिया है और भी देना चाहेंग इस एक खुद की भी वह होती है पहले ही अपनी इमेज ऐसे मत रख्विक मुझे डेड़ सो स्कोर करना है डेड़ सो करना है लेकिन बाई एक स्वस्थी पर पोचना है क्योंकि डेड़ सो पर करने तुम फिर से अगले साल तयारी करने वाले हो अभी कोशिस कर लो ना अभी पोच जाओ और एक कलती मत करना भाई कई बच्चे कर जाते हैं जूनुन में इतने पागल हो जाते हैं कि वह चार गंटे में इस होते हैं है ऐसे बच्चे सच में है मजाकनी है तो यह जरू रखना कि आपकी नींद पूरी हो जाए मतलब एट लिस इतना हो जाए कि पड़ा मैं सच बता रहा हूं मैं दिसंबर के आसपास हार बच्चा यह सुच रहा है एक्जाम का बहुगा मेरा कुछ तो पहला टेंट था कुछ मेरा को पता नहीं था भाई क्या होता है एक एससी भाई होता होगा तो फिर मतलब स्टार्टिंग में जब बच्चा पीक पाड़ता ह है ना कि एक्जाम एक महीने पहले है तो उतना में दिसंबर नौवंबर अक्टूबर इनके आसपास पढ़ रहा था इस मैं सबसे पहला वही बता हूंगा कि सबसे पहले यह मैं लगातार लगा रहा पूरे टाइम कोई कुर्शन है आप लोगे इस टॉपिक से रिलेटेड नहीं चले एक कुर्शन है यह भी जानना चाह रहे होंगे बूल नहीं पार है आप एकडेमिक जो आपका एजुकेशनल बेगराउंड वो कैसा रहा मरलब आप एबलेज रहे है टॉपर रहे है लोर रहे है मरलब य अब ही अचानक ग्रिजुशन के बाद आप मेहनती हो गए या जुनून जग्या तो उसको तो ठोड़ा को रिलेट करें सर जैसे ऐसे है कि 12 तक में ठीक था कोलेज में आप गाहों से जब दिल्ली में लोंड आता है तो बिगड़ता है थोड़ी बोत आवा लग जाती है तो मेरा यह इन्ते अवा ह्याथ टु नहीं लगी थि लेकिन पढ़ाई से टच कम हो गयाता मेरा पढ़ाई से टच हलका सक माचा हो गया था तो उसके बाद से फिर खुद की मॉरल दाउन होना अगता है फर तो यह ओ गयाता दी हप इस बच्चे जाना चार आपने डिग्री क्या किया है कुछी को लग रहा है कि आप साथ इंजिनियर हैं बीटेक हैं क्योंकि हमें एक बैहम हो गया है आज कर टाइम में कि टॉपर से इंजिनियर ही बन सकते हैं है ना तो वह बैहम थोड़ा सा दूर करो यह तो मैंने B.S.C है लेकिन सच बता रहा हूं है मेरे 7.6 के आसपास GP है लेकिन मैं डिजर फोरी करता हूं कि दोस्तों की महरबान नी पास वह हूं है तो मतलब कोलेज टाइम में इतना कोई नहीं था पढ़ाई के साथ इतना अच्छा बॉंड नहीं था लेकिन हां फिर गु जाओ बस धिरे अपने आप हो जाएगा मार्क्स धिरे दिरे बढ़ेंगे यह निया भाई अकाल असी तो पर्शु एक्टीस पोच को तो मैं अच्छा लग रहा है मुझे जानी अच्छा लग रहा है मैं जैसे ही चाहता हूं आपको अरुस बच्चे को जो मैं त्यारी कर रहा है यह मैं बौल दे रहा हूं मैं नहीं बोलना चाल दे म normal career के लिए है constation आप कुछ भी कर लें आप मरे हुए लोग के लिए तो नहीं है जिन्दा होना होगा और जिन्दा होने के लिए क्लिए क्लिए बड़ी मेहनत करना पड़ता है अब इसी कोसिशन को मैं को रिलेट कर रहा हूं यह बोलेगा तो ज्यादे अच्छा लएगा तुम जैसे गुरकु देश नहीं है 24 गंटे वाला तो गंटे नहीं भी होगा तो कोई दिकत नहीं तो अब मैं इस कोशन को ऐसे को रिलेट करता हूं कि मैंने किस इंटर्व्य में पूछा नहीं आज मैं पूछ ले रहा हूं कि आप गुरकुल को अपनी सफलता के लिए कितना बड़ा युकदान मानते हैं और थोड़ा सा वहां का एक्स्प्रियेंस एर करिए क्यों मैं कई लोगों को जबाब देना चाहता हूं बहुत सारे लोग प्रस्न लगा के गए है ना तो मैं चलो तुम जबाब दे उसका तो सबसे पहले जैसे गुरुकुल की बात है तो इतना तो आप समझ गए जैसे मेर को यहां से लिजाने में पूरा गुरुकुली था जो था जो था क्योंकि बाहर की आवा बहुत खराब है वहीं पे सब बाहर क्या हो रहा है मोटा भई क्या कर रहा है मोड़ी शाप क्या कर रहा है कुछ पता नहीं चलता हूँ एक दिन किर फोन मिलता है तो उसके अब मेर कुई हो गया तो भाई किमियो सेलक्षन तो लेड़ो है तो उसके अंदर कुछ ना कुछ करके कि भाई उनलाइन पढ़ लोगा उस दिन जैसे बाकी दिन ओनलाइन के थोड़ी बीड़ी लग रहती है कि हुर बंदा चाता है मैं पढ़ूगा मैं पढ़ूगा तो छु चाहता तो अच्छे सचे होंगे लेकिन सेल्फ स्टेडिक मामले में गुरुकुल सच्छा कोई नहीं है चीद्धा बोल रहा हूं और गुरुकुल में इंते से कुछ बच्चे थे तब तो बोल नी सकता था मैं तो जैसे एक बाई है गुरूजी अस्वयाभी नहीं सबजी बना दी। तुम्हें एक चीज पूरना जातों बाई दो महीने बाद तरा पेपर है। और तु शोब इनकी सब्जी देख रहा है। और दूसरी बाद भाई कोशिस करें। यार नमक कम हो जाता हो कोई फरक नहीं पड़ता। तो कि नहीं पहके द्यान देनकी सब्सक्क्राइब क कीया भई है। वन इक न भशक्राँल जाता। लेकिन ऐसे ही जबाब देने है ना करांतिकारी टाइप से बिलकुल चले और एक और बच्चे जानना चाहेंगे मतलब जब सेलेक्शन हुआ है तो उसके बाद आपकी फैमली जो रिस्तिदार या जो भी आस पास के लोग है कभी ऐसा हुआ मतलब लोगों ने आप पर प्रस्म लगाया है तो तो दिल ली जाके हवा बाजी कर रहा है और अब सेलेक्शन के बाद उनका नजरिया बदल गया हो मैं चाह रहा हूँ आप ये सेर करें जैसे बच्चे हमारे संगर्श कर रहे हैं हर बच्चे अपनी हूँ मैं इंस्पेक्टर बनुगा मुझे पैसे दीजिए कोई पर्सनल मतले ना लेकिन फिर बात बन नहीं पा रही है है ना लेकिन इनको कुछ न कुछ है जो इनको मोटिवेट करके रखा हुआ है वो मोटिवेशन क्या है कि जब मैं सपनल हो जाओंगा तो मैं अपने मां के लिए करूँगा मैं अपने फादर के लिए करूँगा अपने भाई के लिए अपने समाज के लिए ऐसा तो क्या मुनलब ऐसा लगा कि आप वो चीज कर पाय जो सोच रहे थे या उनका नजरिया बदला या कोई ऐसा experience जिसे इनको लभ इनको भी जीने का पाना मिल रहे है कि मेरा मेरा मेयन SSD करने का मूट्व एगा किसी जैसे हर को होता है मुझे मां के लिए बाप के लिए द动्राप के लिए कना है तो मेरा है ता मैं मुझे मेरा मां को कार किफ्ट करने को ollut मैं फुद की खुद की और एकुछ ममी पापा सपोपर काओ जांद चादत के दूड़ कि मेरा आसे क्यों मेरें पुछ प्रूश का जाद सॉ दस्काइव, मुरुच चैयार देन्ध देने पड़ेंगे तो उ अध्यें नो कि धेस्य कुछ यह करें गिंगया हूँ, तो फिर मैं रवालोको 40 अरफीस बर दित प्राइवेट हमे दित नहीं लगती है। तो फिर मैं घरवालोको बोला कुछ प्राइभालों ने एक बार कुछ निए है। कुछ भी निए है। और भी कोई ना उनिज्ए बोल दिया। कि आप लोग कोई कोई कोशन और हो तो मेरे बच्चों आप लोग पूछ सकते हैं नहीं लब सारे कोशन के जवाब मिल जा रहे हैं जो आप सोच पा रहे हैं इनका कोशन है कि मौक में कितने माक्स आएं तो हम सेडिस्पाइड हो आपके मौक में कितने माक्स आते थे मौक में कपना कि लाएं और कई पर हमारे माक्स कम आ जाते हैं तो हम डिमोरलाईज हो जाते हैं तो ऐसा तो नहीं मडलाब कोशींग वाले जो टेसेरिज दे रहें यह हमारे कोंफिडेनस को तोड़ने के लिए हैं यह यह मॉश्बूत करने के लिए हैं तो उससमें हमारा response कैसा हो और यह जोड़ना चाहेंगे कि आपके marks कितने आते थे कि सबसे पहले तुम जाओंगा कि मोग टेस्ट के कोचिंग वाड़ों पर देखना है कभी नोट करना जैसे ही प्री जैसे मैं नोट किया था प्री खतम होता है प्रीगे जो भी कोचिंग सेंटर मोग टेस्ट बनाएगा वह मेंसे टफ बनाएगा क्यों ताकि बच्चा घबरा गवरात्य उसको दिखे को वाई ये टिचर बड़ा तगड़ा करवाता है तो सलक्सिंदों तभी होगा जब मैं इससे पढ़ूंगा तो थोड़ा इस चीज को नोट रखना है मैं मेरी कुछ एक गलती बता रहूं मेरी मेरी गलती हो थी मैं बता रहा रहा था वीज दिन महा तो इतना है कि दस में से आठ पच्चों सागे अपने आप निकल जा होगी तो वो बीस दिन आपको यूज करने हैं दूसरी पात आपके क्विश्चन था कि एक मतलब ऐसे होता होगा कि एक मोक में तो अठासी नमर आए है एक में 110 आ गई तो भाई मैं यही चीज पूछना आपका अठासी टारगेट है, 110 टारगेट है, 1.500 टारगेट है, 118 टारगेट है बस कुछ नहीं करना अप सबसे पहले 110 आ रहे हैं तो कोसिस करो कि महनत करके कैसे भी करके पहले 120 मेंटेंड करना चाहूं है ऐवरिज 120 सो जाएगा उसके बाद एवरिज 130 लेकर जाना है और भाई कमजोरी आपको पता है कि मेरी कहा कमजोरी है मुझे अपनी बस कमजोरी पे काम करना है थोड़ा-थोड़ा काम करते हुए सच बतानों कभी पता किसी को पतानी चलता सब फेकते हैं कि कब नमर भढ़ सब les practice करते चले जाते हैं प्रक्टेस करतेज अन्नीची समझ्वांट लग जाती है और मैं बीच में सरनिड जीनियस वरड़ बताय था उचे लग व्हों बीच मेंगता नातो नोग रोड़ा त। अशमय न का risk नगता मेंनेक nds के जानाची यह उस तरीका के क्षोटन है ऐसे ही होगा और जैसे मेरा अगर बताऊं तो पहले तीन महीने में मैं अगर मैं प्रिवे-शियर दे रहा था जो मैंने जैसे बीच में ऐसा था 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 एक प्रिवे-शियर मैंने कहीं दे लिया मेक्सिम क्यूशन आपको मोक में जो आते है ना तो उसमें 25 में से 20 क्यूशन तो प्रिवेश एरे होते हैं तो दे लेता है तो मेरा तीन महिने के अंदर प्रिवेश एर में लगभा कि 140-500 तक पहुच गया था मैं लेगिन अग मैं SSC ट्यूब वगेरा की बताऊं तो इतना ही यह ता था 100-110 तो दीरे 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 करके और मैं GS जब मैंने GS स्टाइटिंग में नहीं पड़ी थी जनवरी फर्वरी कर आपस तक तो जब मैंने GS नहीं पड़ी थी तो मेरा स्कॉर कभी भी इतना नहीं गया दे 160 से उपर चला गया हो कभी भी डेड़ू असपास रहता है म मेन रिजन वही था कि मेरी GS स्ट्रोंग नहीं थी तो इसके बाद जब मैंने GS पड़ी आप देरे देरे अभी आपको लग रहा है बस कैसे ने कैसे खुद को मेंटेन रखो मैं फिर बोला हूं थपड मारो कुछ भी करो बस खुद को मेंटेन रखा है इसको समाल के रखना है ब इसे होता था कि SSTU में मेरी 7 रंकार ये प्री में वन कभी नहीं आई मेरी तीन आई था एक बार साथ आई थी और क्यूमैट्स में दो आई थी इतना ही चला था मेरा एवरेज और जैसे मेरे कुछ ही हो गया था कि मैंने टार्गेट इतना वो सेट कर लिया था एक सो तीस प ती तीर वन में स्कॉर लियाओ कॉंफिडेंस में सबसे बड़ी चीज तो गॉंफिडेंस है बचे पड़ते हैं लेगिन एक गजाम में जाके घबरा जाते हैं तो कैसे ने किसे कुद के अंदर एकॉण्फिडेंस लिया हो हिए तो कर सकता है एक नशुब और कर लोगे को अनिलाइज जरूर करो मेरा अपना मानना है कि तुम लोग टेस्ट देने कबाद पलट के भी नहीं देखते हो इसलिए तुम्हारे मार्ग सोर नहीं बढ़न है कि माल लिजा आपने 100 कोशन किये हैं 30 गलत है उन 30 पर यादी काम करेंगे तो अगली बार कम से कम 15 उनमें से गल च्रेम लेकिन वह तुम्हारी जिमधारिक को तुम उस पे अनलाइज जरूर करो इनने बोला है बीच में तुम्हें द्यां ने दिया तुम्हें वाद अब तक खाम करने क्या बच्चे बुकमार कर लेते हैं कि बाद में कर लेंगे मैंने कि यह थे कई बुकमार कि यह वह बाद अब तक खतम नहीं हो ए तो फिर बोलों रिक्वेस्टी कर रहा हूं एक तरीके से कि जितना उसके आपके पास आज से 59 डेज हैं लगभग और आपके पास आज से 59 डेज हैं लगभग और हम यह मान के चलते हैं कि 70 प्लस वाला बच्चा इस बार सिरियस बच्चा है जिसको मुलाब अभी मुलाब हम किसी को आपके कितने भी आ रहे हो हम उसके नहीं प्रस्ट लगाएंगे लिए मान लेते हैं कि 40 परसेंट मार्क्स आ रहे हैं उसके ऑने पर अब उस बच्चे को 50, 50, 60, 70 परसेंट वाले भी उस बच्ची कि अब रणनीती क्या होने चाहिए एकले 60 दिन जैसे एक तो यह कोशन है कि यह 60 दिन में कैसे करें उसके बाद दूसरा कोशन में एक और इसी से लिटेट पर चूंगा तो पहले आप इस पर बात करेंगे एकले 60 दिन में इनकी इसा फोर्मेट होता है इस टाइप की क्युशन आते हो यह सोल करने पड़ते हैं फिर जितना हो सकें मोक दो अब यह नहीं है कि आप दिन में पांच मोक दे रहे हो एट लिस्ट बस जादा मैं मैक्स पे दो दे दो बस लेकिन उन दो का अनलीसिस इतना तकड़ा होना ची कि अब यह आपको मोक पे ही काम करना है और अभी कम से कम दो जाजय दे जो किसी भाई का होगा जो इस टाइम असी पे होगा और उसको लग रहा है कि जैसे मैं 2020 दे लूँगा अभी से तो मैं बता रहा हूं कि कोशिस मतलब मैं ना पक्का लिखके दे सकता हूं मैं अगर आप और अगर यह बाकी 69 दिन आपने एफेक्ट पूरा तरीके से यूज गया है ना पूरा तरीके से लब खुद का मैंड सिर्फ एक्जाम पे तो मैं लिखके जाते हूं सलक्षन तो गया आप टो बजार में आ सकते हो अब भी कि ए एक कुशन है इनका कि हम अब रिवाइज कैसे करें यह अपने ऐसे बताना है कि साथ दिन में भी कैसे रिवाइज करते चलें और लास्ट में भी कैसे रिवाइज जैसे रिविजन का यह है कि हम रिविजन को प्रोकास्टिनेट करने करने लग जाते हैं कि भाई अब करेंग माक्स आते हैं रिविजन से आप नया जो नया कब तक सीखते रहोगे पहले पुराना सिखते है उसी को तो अच्छे से बिठा लेंगे हम तो रिविजन तो करना पड़ेगा और अगर आप ऐसे मैनेज कर सकते हो तो होगी छे दिन पड़ा एक दिन रिविजन जो की पॉइंट है अध्य तो रिविजन ही करने है कि यह बैसें कई क्या होता है कि तो हम क्या करें यह एस का जैसे एक्सपर्ट तो हूँ नहीं मैं जीएस में तो जीएस का ऐगी जैसे मैंने तो मेरा फरक पड़ा किसे की मल्टिपल रिविजन सब चलते हैं ना तो कुछ ना कुछ पता नहीं क्या होता है दिमाग में कि अपने आप आंसर पे आपका अगर टू इन वन भी आप चूज कर रहे तो पच्चिस में से तीन किस्चन नहीं कर गया है वो टू इन वन छोड़ गया था और सच बतार हो तीनों ठीक होते अब वो गल्ती आज तक वो है अंदर तो कोशिस करना तो इन वन होना तो मैस में तो एट लिस्ट आपको ट्राई करना और यह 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 से इसका दुख समझो तो तीन कोशन कर देता तो आज सायद यह फर्स्ट पोजिशन पे होता सेकेंड पोजिशन मारे से सिर्फ पॉइंट शिक्स पीछे है तो सिर्फ क्या इगो पे लेगा कि नहीं मैं तो जो करूँगा हो सही करूँगा तो इतना प्रटेक्सान आज यह बहुत हुआ कि बात की बात है न अब आप का एक इन्होंने टाइम यह पूरे टाइम रिविजन के लेगा ही नहीं रिविजन नकारो तो बात बनेघी ही नहीं अब एक दो कुशन और है आप से आप पर हैं तो आप से बनता है ओ क्यूशन कि एक्जाम के टाइम बच्चे कई सरे नर्वास हो जाते हैं कैसे टाइम मैनेज्मेंट नहीं कर पाते हैं बढ़ी हो प्रेक्टिस करके जा रहे हैं दो कोशन तप दिग गे चार कोशन तप दिग आज पास में कुछी ने कुछ बोल दिया, तो मलब वो confidence घर बला जा रहा है, उस समय एक हैसे अपने आपको maintain करके, तो एक्जाम से पहले को बताऊंगा, जैसे सबसे बड़ा हमेडर लगता है, वो तो maths का लगता है, एक्जाम से कुछ दिन पहले का, तो ऐसे करना है, आपको ह प्रवाईज करना यह जितना हो साके वो सर्जो पड़ारे ना क्योंकि कुछिन तो वह आने वाले है तुमारे जितना हो सेके अपने हाथ से उन क्युछिन को निकाल ले ना कम से कम दो यह तीन बार उर जैसे यह की स्टार्टिंग में मेरे साथ भी ऐसा ही होता था कोई मैथ के तो उसने बहुत मतलब ऐसा होता है कि आसी से बोलते हैं कि कॉंफिडेंस बहुत उपर आता है दिमाग पे तो कोसिस करना दिरे-दिरे उसके बस खुद को एक माइंड ब्लोक वाले इससे दूर रहना कि एक क्यूश्चन निया तो मैं घबर आ गया पर उससे आपको जो आसान आसान होगे नो वो भी नहीं आएंगी बुराल हो जाएगा इक बार आप पर बता है कि एक्जाम से पहले वाली रात का अपने एक्स्परियेंस मेरी गल्ती है यह मैं सच पता रहा हूं जैसे अगर एकी श बारेंट हो ना हम मतलब जो जिसको selection लेना है मैं नहीं बोल रहा हैं कमारनी है, selection लेना है, तो अरग आपको selection लेना है, कई वच्च हो थे, मैं सच बतारो, मैं exam से, mains में, परेम से पहले साइथ में तीन चार गट अगटे सो लिया था मेंस से पहले नेंद नींद नी यायी मेरे तो मैट्स में तो दिमाग चली जाता है नींद में थोड़ा वो इंग्लीस में इस वह इंग्लीस में मेरा इसक्रीन वगेरा कुछ नहीं दिख पार थी डंग से लब कुछ तो क्योंकि छे गंटे कर आसपास मैं सोता था 6-7 गंटे कर आसपास तो मेरा शरीर मांगता आठ पार रहा था मैं तो सर दुखने लग गया सरपटने लगगे मैं 233 मार रहा तो मैडम बूली मेरे को कि क्यों मार रहा है वो सोची पागल होगे तो फिर मैंने डेड़ गंटे में करके मैं इसी वज़े स्थोड़े मार्स कम रहे तो मैं इसके लिए शला देना जाहूँ गल् दस गंटे जितना उसके नीद पूरी लेनी है क्योंकि आखरी रात को नीद आना बहुत टफ है मतलब और यह मतलब रात को सोने पाय है जिसका रेजल्ट है हो रहा है कि मतलब सब कुछ आते होगी हम फिजिकली एक टिम ना होने के वह से घड़बड़ा आ गया तो यह मैं चाहता था कि आप लोग साथ यह गलती करते हैं प्रेसर के वहर से कि मुझे जॉब चाहिए मेरे घर किस्तिय है मेरा अखरी अटेम्ट मुझे बहुत सारी चीजी और इस अब के साथ है नॉर्मल इससे आप जैसे मांक्स देखते हों तो आप को लगता हो कि बहुत ज्यादा Ya gonna than तो मुझे लगता तक नहीं ग्राँ यह क्या यह करता होगा तो उनको देख नहीं कि और भी ज़्यां गरम होजाता था तो तो सच बतारों अगर आप फ्ल्यूएंसी पर रहोगे तो दिरे दिरे आपने आप माइंड बैलेंस हो जाएगा आपके मांग उससे जादा ही आएंगी तो बस गब्राना नहीं है लगे रहोगे आप में से और किसी कोई कोशन तो नहीं है हां यह कोशन पुछ रहे हैं कि हम प कोशन जाना चाहिए मेरे को वह बढ़िया याद आया है कुछ जैसे मेरा यह था कि आपको लगता होगे दिमांग पांच-छे गंटे पड़ने के बाद अब बढ़ानी जा रहा है तो ऐसा ही होता था कि पड़ानी जाता था फिर नहीं पड़ पाता था लगा तो मैंने फिर पड़ बिमारी जाएक 70 तो फिर मैं रटू तो था था ही तो मैंने यह किया कि जैसे वो कैब है और स्चिंटिफिकली प्रूट है कि जैसे आप अगर गूमते गूमते अगर आप याद गरते हो रटते हो तो जल्दी रटा जाता है तो वो कैब हो गई जो जो पार्ट मैंने रटा था वो सब सब मैंने मतलब लग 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 3-4000 गौम गौम के यह चाहिए मैने गूमने सब तो यह बोल रहा हूं कि जितना उसके टाइम के यूटिलाइज करना है कि दो गंटे मैंच पड़ दिया फिर एक गंटे में GS पड़ू हाँ अब दो गंटे इंगलिस कि जैसे नींद बहुत जरूरी है जैसे आप एक तो लगातार साथ गंटे सो रहे हूं एक करके देखो सच में फाइदा होता है अगर आपको मिल रहा है तो टाइम छे गंटे रात को सो एक डिटे गंटे दिन में सो जाओ डबल एफिशेंसी आईगी पक्की बात है कुर्शन का जबाब नहीं मिला साथ आपको हाँ एक दो चीज और एक तो कि आप सुबा जो हम टाइम देते थे वो काईब के लिए जीएस के लिए वो टाइम ये बच्चे घर पे रहके यहाँ अपने पीजी में रहके ओनलाइन मेले जो है वो उसी तरी के शुटलाइच करें जैसे इनों नेक बोला कि आपको दो बार सुनने का मुझा मिले तो मिले हम लोग यही कर रहे है अबी रात को च्छे बज़ बार से च्छे का सुनने का टाइम दे रहे और दो पैर को एक से धाई तो वो माली जो रात को आई गंटे आदे गंटे लेट से भी सोए तो दो पैर में आप अलब एक डिड़ गंटे में कबर हो गया आप लोग नहीं सोचेंगा ऐसा ऐसा कोई फिक्स फर्मूला नहीं है आप इस तरी के से कर पाए हाँ लेकिन सुबह ओले टाइम का है जो हमने इंपोर्टेंस बताना चाहा रहे थे वो बताना और उस बचे कोशन था कि कौन सा कोशन सेक्शन पहले करें कौन सा बाद में करें दुनों जबाब देना जैसे आप पहले ही पांच मोग टैस्ट दस मोग टैसे रख लो और उसके अंदर बढ़ना लो कि मैं इस इसको मतलब ऐसे करूँगा सबसे पहले इसमें जीएस करूँगा फिर मैच करूँगा पर रिजनिंग जैसे आपको ठीक लगे और जिसमें आपका सबसे अच्छा इसमें मैच करना जिसमें सबसे ठीक लगे आपको तो वही आप सेलक्ट कर लो आपके क्या था इसमें एक चीज जैसे कई बार होता है हमारा की दिमाग मतलब एक दिन तो हम पूरा मनलाग पढ़ लिए अगले दिन सुबह उठता है तो मन करता है कि आज ना पढ़े वह तो मेरा यह रहता था कि मैं कोजिस करता था रात को यह मैंने पढ़ा हुआ है कि रात को जो हम सोते है ना उससे पहले कुछ मतलब भालतू की चीज नहीं आने चीए मा बाब बाबू सोना कुछ याद ना रहना चीए तो उस टाइम याद रखो कि बस जैसे CGL आद रहना चीए अगले दिन सुबा पने आप मन लग जाएगा पड़ाई में अगले दिन सुबा पने आप मन लग जाएगा पड़ाई में इन्होंने जो बोला वो साथ ध्यान ने दिये कि रात को सोने से पहले बाबू सोना गुड़ नाइच, sweet dream, take care, आज का दीन कैसा रहा यह सब की जोरत लेकिन जादे जोरी साथ अभी अपने आपको इस्टेबलिस्ट करना है तो थोड़ा सा स्वार्थी बन्या अपने कुछ समय के लिए, मुस्किल है मैं समझ रहा हूँ, हमारे है रूटीन में तफ हो गया है, जब तक 3 magic words ना भेजें ना देखें, लगता नहीं कि हमारे रहे तो इस पर ध्यान देना, मैंने बहुत करीब से देखा है इन बचों को, तो लोग बड़ी मनला जब मस्ती का टाइम थे, इनोंने मस्ती किया, कॉलेज लेबल पर पूछेंगा आप इस बोर्ट से हट के, ठीक ठाक बोलना भी चाहेंगा साथ कुछ, हां, कॉलेज के लेबल इन लोगों ने अपने लाइब को इंजवाय किया, कॉलेज के बाद आपका मला पूरा डेडिकेशन अपने करियर को लेके होना चाहिए, ये 365 दिन आपके मला आने वाले कई हजार दिन को डिफाइन कर देते हैं, तो इस पर साथ कुछ बोलेंगा भी मेरा कोशन पूरा नही करते थे, नाचना शुरू और जब तक सारे टूटके नहीं मतलब बुरो हाल नहीं हो जाता था ना, तब तक नाचना होता चबको, किसी दिन जादा ही दिमाग गरम हो जाए तो उस दिन मूवी देखने चले जाते थे, तो इस से जादा फिर वो है तो यानि पॉन पर टाइ प्राइडे नाइट होता था, क्योंकि हम प्राइडे आफ रखते थे, तो उस दिन रात को हम डिजल लगा के और प्रनाशते ही थे, अब हमने सटर्डे नाइट कर देखने, अब तो कम कर दिया हम इस तरह के एक्टिविटी, पहले काफ ही करते थे, और वह जब बोड़ी ठ मेरा तोड़ लोता कि दिमाग भी ठीक हो जाए, और मेरा मैं फिर बोलना चाहूंगा, मेरा ग्रेजविशन के बाद से, नेगेटिव इनसान कोई नी आया मेरी जिन्दिगी में, सब पोजिटिव थे, स्टार्टिंग में सर थे, फिर मेरे जैसे संदीप सर थे, और मेरे दो पुस्ता कि एक ही चीज़ बोलते थे बस थपकी मारते थे, भाई नवीन तो तो करेगा तू नहीं करेगा तो पर अम कैसे करेंगे तो फिर बस उससे थोड़ा वो मिल जाता था और एक फिर भुक ठाने को बाद फिर मन लगी जाता है, बीच में ऐसा हो गया था कि डेट नी एक चांस लेल, बस तु चाहिए चाहि़ हम करना रहे है, उसके बाद िमोका नहीं तेंगे कुछ मेरे दोस्त बोल रहे हैं कि imaginary address नहीं होना चाहिए तो मेरे बच्चे आप ऐसे दोस्तों से बचो वो बिल्कुल गलत बोल रहे हैं हर बार आपको descriptive में imaginary address ही देना है और हमने बार-बार बोला है और हम उमीद करते हैं कि आपको मतलब यह पता होगा और आप और मैंने हर बार इंटर्व्यम बोला आप लोग उसे भी कि दोस्त आपके अच्छे होने चाहिए यदि आपको सफल होना है तो निकम्मेन अकारे से दूर रहे है दोस्त मत मानिये उनको हाँ पढ़ लिए चल भाई मस्ते कर गयाँए उसके बाद हो दोस्त है और दोस्त खराब होंगे तो देख लेना मैं क्या आप मनला देरे दरे आप साथ 23-24 साल बोलना चाहिए कुछ आप देखो आप मजार आप बोलना चाहिए 23-24 साल अपने अपने दोस्तों के साथ बेतीत कर लिए है और आपका दश्वी बारविया के रिजुसर ने जो भी रहा हो तो उसमें एक अच्छा एक्स्प्रियेंस रहा होगा आपके दोस्तों को ले करके तो जितने बहतर रहेंगे मैंने लास्ट टाम भी एक एक जामपल दिया है था चार दोस्तों का की आपको स्ट्रिक्ट रहे हैं खुद के ऊपर ताइम टेबल के उपर, खुद का एक सबसे पहला, कि मेरा ऐसे हो रहता है, मैं रात को सोने जाता था, तो उससे पहले मैं बना लेता था, कि अगले दिन सुबह मुझे क्या पढ़ना है, और वो मेरी पोकेट में होता था, मैं सुबह उठते ही, मूह दोते ही, सबसे पहले उस बाकि आप ऐसा नहीं करेंगी, लेगिन इसमें काम का पॉइंट है कि अपना टार्गेट याद रहना चाहिए, जिसके लिए घर परिवार छोड़ के आए थे न, वो भूल जाते हैं आपर, बहुजा देने को मुझे इरिटेशन होगा, इस बात से, हाँ, बार बार वही को स बात से, हम बता चुके हैं आपको, और फिर किसी ने पुछा कि मेरे मार्क्स नहीं बढ़ने हैं, यह भी हमने साथ बता दिया है, मार्कस कैसे बढ़ेगा, और इस तरह के जितने कोशन थे हमने सब कुछ बता दिये हैं, अब एक लास्ट हम चाहेंगे, और तो हम लोग के को सबसे पहले तो मैं बताऊंगा, एक है मैं डृट ट्रिक्स नाम से आपने देखी होगी मैक्सिमम ने, उसमें आप सीखते हो कैलकूलेशन करना, दूसरा होता है गेम होता है, एक ही फोन में दो सेट प बन जाएंगे, आप अपने दो तो आपस करते हो, तो उसको बोल्दे जा रहे हो तो चैनल गेम खेलते हैं। उसके अंदर कुछ रही हो तो मुल्टिप्लाइशन करनी होती है, डिवाइड ना होता है। वह आप सच बतार हूं बहुत फरक पड़ेगा। दूसरी एक अप है अलारम नाम से अलारम परना होता है। तो उसके आपको सेट अप करना प स्वान के पीछे उनकी मुल्टिप्लाइ करके कि दिना तब मेरे को वहां पर मतलब फाइदा हो गया था descriptive में कभी हम आपकी personal identity को पूछना ही नहीं चाहते हैं यदि वो पूछेंगे तो आपका जो copy check करने वाला है वो bias हो सकता है तिसलिए ऐसा को SSC ने notice नहीं डाला है मैंने आपको जबाब दे दिया है और हाँ address एदि given दिया है तो फिर प्रस्णि नहीं इस बार नहीं था address given नहीं था नहीं तो मेरे बच्चे मैंने आपको जबाब दे दिया है एदि address दिया होता तो साथ एक question नहीं आता चलें खेर एक last इन बच्चों को कोई सारी उरी करते हैं सारी नहीं करते हैं दो चार motivation टाइप इनको मरलब यह बता दो कि हार जाना तो घर मत भुस जाना सपलो के जाना है मरलब क्या हमारे उन बच्चों को एक message दो जो 2019 देने जा रहे हैं 2020 देने जा रहे हैं कैसे उनको पाइनली positive रहना है और कैसे उनको अपने target को fix रखना है और तो कोई कोशन किसी का भी नहीं है अब इंग्लिस का और मैत का मेरा हमने बच्चे ऑनलाइन वाले हमने आपको इंग्लिस मैत की सारी book GS की सारी बता दिये हैं आप वीडियो को दुबार देखेंगे आपको सारे question के जबाब मिल जाएंगा समराइज करके खतम करें अब समरी में बूलूंगा ना मेरे को यह पता चला की मेरे मतलब मोक में marks कैसे बढ़ते चलेगे साइद मेरे हिसाब से मैक्सिमम को पता नहीं चलता किसी को पता चलता होगा बस यह था मैं खेल कहूंगा सबसे पहला खेल सब दूसरी बदर की कोचिस करो भाई की सकते हो और आपके देट भी अब तक तो पक्का होगा आपका टो वह तो अवा थी और कोई दोस्त अगर कुछ ऐसा बहानना भी बता रहे हैं कि भाई लेट होगा या ऐसे सिंग कुछ एड होगा इस बार यह हो जाएगा इस बार यह जाएगा तो कुछ ना जै बोल गए चल देना ठीक है और अगर कोई जैसे माक्स कमा रहे हैं तो जरूर कानवी जैसे तो कॉसिस करो सम्झाने की के तो छी सaju अंधर को टूसरे बबौत कम समझाते बात में सम्झन लग जायाएं उस दिन यह पड़ना है उस दिन मुझे इसका रिविज्ण करना है अर चीज का पता और दा कि अखिए बागी सब बाद में और अ चलो एक बात यह मैं और इनका शेयर करता हूँ, यह हमारी टेस्ट में कभी टॉपर ने रहा, यह आशर की बात है, पोजिशन नहीं आते थे, इसलिए यदि नंबर कम आते हूँ, तो मेरे बच्चों आपको घवराना नहीं है, यहाँ नंबर जादे आते हूँ, बिल्कुल ओबर कॉन्फिडेंस नहीं होना है, मैंने बहुत करीब से देखे हैं, जिनसे हमें सबसे जादे उमीद थी सेलेक्शन की, 99% का नहीं हुआ, कि लड़ाई जब तक खतम नहीं हो, तब तक कुछ माना नहीं जाएगा, है ना, हम चाहते हैं तो पहले भी ले के आ सकते थी इस बच्चे को, क्या हो एक बार बात करें, 29 तक हमने डिसकस भी नहीं किया, क्या हो ना हो, 29 को जब इसका टार 3 खतम होंगे, तो हमने का अब बच्चों को अपनी स्टेड़ी बता दो, क्लियर है? और अब कुछ मैसे कमेंट में कि गुर्कुल क्या है, तो इन सौर्ट एक बार उसको एक्स्प्लेन कर दो, कि गुर्कुल क्या है, कैसे काम करते हैं, 2-4 मिनट, और आप लोगा तो सारा एका कोशन खतम हो गया, अगर आ करता है, कि मेरा स्कोर कितना आ रहा है, और जैसे गुर्कुल की बात आती है, मैं यही कहूंगा, सबसे मेरा स्टार्टिंग का जो मेन रोल है, वो गुर्कुल ने स्टार्टिया है, मतलब को बरोसा देने वाला, कि मैं मतलब सलक्शन हो सकता है, अगर मैं महनत करू तो, ठीक तो उसर और भी बुपर बढ़ा रहें तो नवगो तुसके नधर आपको सर अपनी तरप से श्डूल तेंगे आपको इतने बजश इतने बज़चेश इतने बज़चे पढ़ना है इतने आपका ब्रेक और अपका सबसे बड़ी कमी होगी डिली में दिस्पाइन लाइफ नहीं होती है समझ रहे होगी और जैसे मेरा यह हुआ था कि मैं बताता न 2017 जुलाई 2017 से मेरी प्र्परेशन मैंने सोचा था कि मैस्टार्ट करूगा लेकिन रियल में मेरा माई तक कुछ भी नहीं होगा था मैंने टाया ताइम एंड वर्क यूनिट पड़ी थी मैंने सिर्फ उसके लग मैंने को यूनिट नहीं पड़ी थी सारी जाके मैंने गुरुकुल से स्टार्ट की दी जिसको जानना ओगा जो लोगी कमिईट में गुगर में सर्च करेंगे मिल जाएंगा किसी ने पुछा आपका नाम क्या है मेरा नाम görrow कुमार शिंग है और आप hebसे गूगल पर यूटूब पर सर्च कर सकते हैं एकडमी पर सर्च कर सकते हैं शूर शिक्स्टी गुरुकुल एस यू आर ए शिक्स तुम लोग कमेंट बॉक्स में जबाब दे दिया है गुरुमिर भाई और सबके डाउट किलेर हैं ऑनलाइन वालों के भी आपके टीर टू में कितने मांग्स थे आपके इंटरमी पढ़ाई के साथ दिन पढ़ाई ही जो रही है नहीं तो चलें आप सबको आल दा बेस्ट थेंक यू नभी नापको भी बहुत बहुत थेंक यू